नमस्कार दोस्तों, GKArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। मिशन प्रवक्ता परीक्षा 2021 pgt इतिहास प्रैक्टिस सेट 105 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोग इससे पिछला प्रैक्टिस सेट 104 तक वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है और उस प्लेलिस्ट का नाम है UP PGT इतिहास, और उस प्लेलिस्ट का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं, तो वहां से भी देखना चाहें तो देख सकते हैं। इसके बाद एक और आवश्यक सूचना, अभी तक आप लोगों ने मेरा जो है मास्टर वीडियो, संपूर्ण इतिहास का मास्टर वीडियो जो साढ़े चार घंटे का नहीं देखा है, तो उस वीडियो का भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूं। उस वीडियो को जाकर एक बार अवश्य देख लें, जो pgt एग्जाम के लिए बहुत ही सहायक सिद्ध होने वाला है। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर वन है इसमें, पुरंदर की संधि, पुरंदर की संधि 1665 में मुगलों को प्रदान किए गए दुर्गों में से कौन सा दुर्ग शिवाजी के द्वारा पुनर्वर्जित नहीं किया जा सका, यानी पुनर्जीवित नहीं किया जा सका? तो कौन सा दुर्ग था? तो इसमें आंसर होगा डी, शिवनेरी का दुर्ग। तो शिवनेरी का दुर्ग जो है पुनर् पुनर्जीवित नहीं किया जा सका शिवाजी द्वारा। इसके अलावा सब किए थे इसमें पुरंदर, माहुली, लोहागढ़, शिवनेरी का दुर्ग। क्वेश्चन नंबर दो है, शिवाजी के शासनकाल में पेशवा कौन था? <coughs> शिवाजी के शासनकाल में पेशवा कौन था? तो शिवाजी के शासनकाल में पेशवा था मोरोपंत पिंगले। कौन था? मोरोपंत पिंगले। क्वेश्चन नंबर तीन है, निम्नलिखित अभियानों में से किस एक में अहमद शाह अब्दाली ने दिल्ली के साथ साथ मथुरा वृंदावन को विनष्ट किया था? कब किया था ये? ये पूछ रहा है इसमें। तो ये चतुर्थ युद्ध सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में दिल्ली पर आक्रमण किया, उसके बाद जो है इसके साथ साथ मथुरा और वृंदावन को भी नष्ट किया था। क्वेश्चन नंबर चार है, शेर शाह द्वारा भू राजस्व के अतिरिक्त जनहित के उपयोग हेतु लिए जाने वाले अतिरिक्त कर का प्रतिशत कुल भू राजस्व देय का कितना था? तो ये था ढाई प्रतिशत, दो दशमलव पाँच प्रतिशत। क्वेश्चन नंबर पाँच है, किस आधुनिक इतिहासकार ने सतनामी विद्रोह को औरंगजेब की धार्मिक नीतियों के विरोध में हिंदू प्रतिक्रिया की संज्ञा दी है? तो उस इतिहासकार का नाम है जदुनाथ सरकार।
क्वेश्चन नंबर छह है, मुगल भू राजस्व प्रशासनिक शब्दावली में जिहात क्या था? जिहात क्या था? तो जिहाद जो है इसमें निर्धारित करों के अतिरिक्त एक देय कर था, यानी जितना कर दे रहे हैं उसके अतिरिक्त एक और कर देना पड़ता है जिसको जिहाद कहा जाता था। भू राजस्व शब्दावली है मुगल काल की। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, किस मध्यकालीन संत के उपदेश अभंग में संकलित है? अभंग में संकलित है तो किस संत के उपदेश हैं? तो ये दादू। क्वेश्चन नंबर आठ है, किताब उल यामनी का लेखक कौन है? किताब उल यामनी, इसका लेखक है उत्बी। कौन है? उत्बी। क्वेश्चन नंबर नौ देखिए, निम्नलिखित में से कौन एक चित्तौड़ की संधि 1615 की शर्तों के विषय में सही नहीं है? तो इसमें सही नहीं ये पूछ रहा है। इसमें दिया है कि जहांगीर प्राचीन राजपूत वंशों को समाप्त करने के पक्ष में नहीं था, ये तो सही है। राणा को चित्तौड़ सहित मेवाड़ पुनः प्रदत्त कर दिया गया, ये भी सही है। सी दिया है राणा चित्तौड़ में पुनर्निर्माण एवं सुदृढ़ीकरण नहीं कर सकता, ये भी सही है। और डी दिया है राणा को व्यक्तिगत रूप से मुगल दरबार में उपस्थित रहना था, ये वाला सही नहीं है, डी इसका आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर दस है, सोलहवीं शताब्दी में भारत में रोशनिया आंदोलन की शुरुआत निम्न में से किसने की? रोशनिया आंदोलन तो इसकी शुरुआत की थी सोलहवीं शताब्दी में किसने? मियाँ वाजिद अंसारी ने। मियाँ वाजिद अंसारी ने। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, निम्नलिखित में से कौन एक मुगल मनसबदारी व्यवस्था के विषय में सही नहीं है? तो इसमें आंसर हो जाएगा डी, मनसबदार आनुवंशिक अधिकारी होते थे, ये सही नहीं है। आनुवंशिक अधिकारी नहीं होते थे मनसबदार, योग्यता के आधार पर इनको दिया जाता था मनसब का पद। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, हड्डी से निर्मित मातृ देवी की उच्च पुरा प्रस्तर युगीन आकृति प्राप्त हुई है, कहां से प्राप्त हुई है? हड्डी से निर्मित है, तो वह है बेलन घाटी से। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निम्नलिखित में से कौन भारत में सबसे बड़ा हड़प्पी स्थल है? भारत में सबसे बड़ा हड़प्पी स्थल है तो वह है राखी गढ़ी। राखी गढ़ी। क्वेश्चन नंबर चौदह है, विजयनगर शहर, विजयनगर शहर किस नदी के तट पर बसा हुआ था? तो नदी का नाम पूछ रहा है तो वह है तुंगभद्रा नदी के तट पर। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, पानीपत के तृतीय युद्ध में विजय के पश्चात एवं भारत छोड़ने से पूर्व अहमद शाह अब्दाली ने भारत का सम्राट बहादुर शाह किसे घोषित किया था?
तो बादशाह किसे घोषित किया था? तो ये किया था शाह आलम द्वितीय को, जो बहादुर शाह प्रथम के नाम से गद्दी पर बैठा था, ये शाह आलम द्वितीय को। इसमें मिस्टेक हुआ इसको डिलीट करने में, तो शाह आलम द्वितीय हो जाएगा, सी वाला आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, कथन और कारण से इसमें दिया है कथन कि अकबर ने फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा निर्मित किया है। सही है, ये अकबर ने फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा निर्मित किया था। और कारण दिया है अकबर अपनी विजय स्मृति को सजोने का इच्छुक था, ये भी सही है। यानी जब गुजरात विजय करके आया तब जो है फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा बनवाया था गुजरात विजय की, तो अपनी विजय की स्मृति को सजोने की इच्छा रखता था। तो आर भी सही है और व्याख्या भी करता है, तो इसका आंसर ये हो जाएगा। ए आर दोनों सही, आर ए की सही व्याख्या करता है। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, निम्नलिखित पश्चिमी लेखकों जिनकी कृतियां प्राचीन भारतीय संस्कृति इतिहास के महत्वपूर्ण स्रोत हैं, उनके सही कालानुक्रम में रखिए। तो सही कालानुक्रम इसका क्या होगा? इसमें आंसर देखिए होगा बी। हाँ, इसका एक कोड याद कर सकते हैं, एक एक सबसे बना है निष्पटा। इस टाइप का क्वेश्चन आएगा अगर ये, तो निष्पटा इसका ट्रिक है, याद करेंगे क्रम से। निष्पटा का मतलब नियारकस हो जाएगा, स का मतलब स्ट्रेबो हो जाएगा, प का मतलब प्लिनी हो जाएगा, टा का मतलब टालमी हो जाएगा। ये क्रम से आए थे यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह देखिए, ये भी क्रम में ही बैठाना है इसको। आर्यभट्ट, ब्रह्मगुप्त, लगध, ब्राह्मीर दिया है इसमें, तो सबसे पहले लगध थे इसमें, तो इसमें आंसर आपका सी हो जाएगा, तीन नंबर पहले ही है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए, भारत में महदवी आंदोलन की शुरुआत निम्न में से किसने की? महदवी आंदोलन की शुरुआत, तो ये शुरुआत की थी सैयद मोहम्मद जौनपुरी ने। क्वेश्चन नंबर बीस है, धूत क्रीड़ा, धूत क्रीड़ा जिस कर्मकांड का अंग थी वह है, तो वह क्या है? तो वह है राजसूय। आंसर इसमें सी होगा, राजसूय यज्ञ ये। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए, कशफल महजूब नामक पुस्तक फारसी भाषा में लाहौर शहर में सूफियों के बारे में निम्न में से किसके द्वारा रचित की गई? कशफल महजूब ये पुस्तक का नाम है। यहाँ पर कशफुल होना चाहिए, मंत्रा इसका छूट गया है। तो ये किसकी रचित है जो सूफियों के बारे में लिखा गया है, किसने रचा है? तो ये रचा था शेख अली हुजवेरी ने, शेख अली हुजवेरी ने।
क्वेश्चन नंबर 22 देखते हैं, गंगा एवं यमुना नदियों का हमें सर्वप्रथम उल्लेख मिलता है, ये कहाँ मिलता है? ऋग्वेद में मिलता है। क्वेश्चन नंबर 23 से कथन कारण से गौतम बुद्ध ने अपने सर्वाधिक वर्षावास श्रावस्ती में किए, सही है। कारण दिया है कौशल के राजा प्रसेनजित तथा गौतम बुद्ध एक आयु के थे, ये भी सही है। ए आर दोनों सही है, लेकिन आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है, तो इसका आंसर बी होगा। क्वेश्चन नंबर 24 है, अष्टखंडीय पुस्तक history of India as told by its own historians निम्न में से किसके द्वारा संपादित हुई थी? तो ये संपादित हुई थी एच एम इलियट एवं जॉन डांसन द्वारा। क्वेश्चन नंबर 25 है, विवाह के किस प्रकार में कन्या शुल्क की शर्त पूरी करनी होती थी? तो कौन से विवाह था? तो वो विवाह था आसुर प्रकार के विवाह, आसुर विवाह। क्वेश्चन नंबर 26 है, यजुर्वेद की निम्नलिखित संहिताओं में से किसमें केवल सूक्त है, गद्य नहीं? तो वह है वाजसनेयी संहिता में, वाजसनेयी संहिता, इसमें केवल सूक्त है, गद्य नहीं है। क्वेश्चन नंबर 27 देखिए, याज्ञवल्क्य की पद्धति में पुत्रहीन मृतक के उत्तराधिकारी क्रम में निम्नलिखित में से किसका स्थान प्रथम है? तो ये प्रथम स्थान है पत्नी का, याज्ञवल्क्य के अनुसार। कौटिल्य कुछ और कहेगा, सबका अलग अलग विचार है इसमें। तो यहाँ याज्ञवल्क्य की पद्धति के अनुसार जो है पुत्रहीन मृतक उत्तराधिकारी, यानी जिसकी पुत्र नहीं है और उसका पति मर जाता है, तो उसका प्रथम उत्तराधिकारी कौन होगा? तो पहले होगा पत्नी। कौटिल्य अभी यही बताएगा तो पुत्री बताएगा इसमें। क्वेश्चन नंबर 28 देखिए, निम्नलिखित में से किस मौर्य स्तंभ, किन स्तंभों पर सिंह शीर्ष का है, ये पूछ रहा है। तो जो स्तंभ है मौर्य स्तंभ, तो इसमें चारों में से किन स्तंभों पर जो है सिंह बने हुए हैं। स्तंभ के सबसे ऊपर चारों दिशाओं में चार सिंह बने हैं स्तंभों पर। तो सांची के सारनाथ के स्तंभ में तो हैं, सही है। सांची के स्तंभ भी है, कोल्हुआ स्तंभ पर भी है, लाहौरिया नंदन स्तंभ पर भी है। तो ये चारों होगा इसका क्रम, इसमें आंसर चारों है, डी इसका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 29 देखिए, निम्नलिखित में से किसे स्त्री धन के लिए प्रथम उत्तराधिकारी माना जाता था? तो स्त्री धन के लिए प्रथम उत्तराधिकारी माना जाता था पुत्री को। देखिए यहाँ पर आ गया क्वेश्चन, लेकिन यहाँ किसी का नाम नहीं दिया है, लेकिन माना जाता था ये पूछ रहा है इसमें, तो पुत्री को स्त्री धन के लिए। क्वेश्चन नंबर 30 देखिए, तेवारम किन शैव संतों के गानों या भजनों का संग्रह है? तो यह है अप्पर का, समंदर का या सुरेंद्र का। यानी एक दो तीन इसमें सही होगा, ये कूट मिलाने वाला है, तो सी नंबर इसका आंसर करेक्ट है, सी। क्वेश्चन नंबर इकतीस देखिए, निम्नलिखित में से किस राज परिवार में पुरुष प्राय ब्राह्मण धर्म का पालन करने वाले होते, पालन करने वाले थे और स्त्रियां बौद्ध थी? किस प्रकार का राज परिवार था? तो वो था इक्ष्वाकु, इक्ष्वाकु वंश था ये। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, प्राचीनतम जैन कांस्य मूर्तियां प्राप्त हुई हैं। तो प्राचीनतम जैन कांस्य मूर्तियां कहाँ से प्राप्त हुई हैं? तो ये प्राप्त हुई चौसा से। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है, जैसा कि प्राप्त स्थलों से संकेत मिलता है कि बेंट बार प्रकार के सिक्के प्रचलित थे। तो बेंट बार प्रकार के सिक्के कहाँ प्रचलित थे? गंधार में। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है सुमेलित करने वाला, चलिए इसको सुमेलित करते हैं। हरिभद्र एक तरफ आचार्य धर्म, किस धर्म से कौन सा आचार्य संबंधित है ये पूछ रहा है इसमें। हरिभद्र ये जैन धर्म से संबंधित है। हरिभद्र, लकुलिस ये थे शैव धर्म, पाशुपत मत के संप्रदायक थे ये। नाथ मुनि तो ये वैष्णव धर्म से, वसुबंध वैद धर्म, बौद्ध धर्म से। इस प्रकार ये सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस देखिए, वल्लभी संवत अभिन्न है, तो ये किससे अभिन्न है? गुप्त संवत से। क्वेश्चन नंबर छत्तीस है, अशोक ने गया जिले में बराबर पहाड़ी पर किसके लिए गुफाएं खुदवाई थी? तो ये गुफाएं खुदवाई थी आजीवकों के लिए, आजीवक एक संप्रदाय था। क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, कुमार गुप्त के काल में लाट से दसपुर आने वाली श्रेणी जिस वस्तु का व्यापार करती थी वो है, तो वह किसका व्यापार करती थी? वह है रेशमी कपड़ा। इसमें आंसर हो जाएगा डी, रेशमी कपड़ा। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, निम्नलिखित में से कौन अनुलोम प्रकार के विवाह का निदर्शन है? अनुलोम, तो इसमें आंसर होगा ये ब्राह्मण लड़के का एक क्षत्रिय लड़की से विवाह, अनुलोम विवाह कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, निम्नलिखित में से कौन मनुस्मृति पर लिखी गई अपनी टीका के लिए प्रसिद्ध है? मेघा तिथि, इसमें आंसर हो जाएगा बी, मेघा तिथि। क्वेश्चन नंबर चालीस है, निम्नलिखित में से सिक्कों के किस समुदाय में पृष्ठ भाग के प्रतीक पूर्व भाग पर अंकित राजा के नाम से मेल खाते हैं? राजा के नाम से मेल खाते हैं। इसका आंसर हो जाएगा डी, पंचाल। क्या होगा? पंचाल।
क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, निम्नलिखित में से कौन से बंदरगाह दक्षिण भारत के पूर्वी तट पर स्थित है, ये पूछ रहा है इसमें। तो इसमें दो ही बंदरगाह है, कावेरी पट्टनम और कोरके, ये जो है पूर्वी तट पर स्थित है दक्षिण भारत के। तो इसमें आंसर होगा ए, कावेरीपट्टनम और कोरके पूर्वी तट पर स्थित है। क्वेश्चन नंबर बयालीस देखिए, poverty and un British rule in India नामक पुस्तक निम्न में से किसके द्वारा लिखी गई है? तो ये लिखे थे दादा भाई नौरोजी ने। क्वेश्चन नंबर तिरालीस है, संघाओ गुफा पुरा स्थल है, किस काल का है संघाओ गुफा पुरा स्थल? तो ये है मध्य पूरा पाषाण काल का है। क्वेश्चन नंबर चौवालीस है, वह गुप्त शासक जिसने हुणों को पराजित किया, तो उस गुप्त शासक का नाम था स्कंदगुप्त। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, निम्नलिखित में से किस शिलाश्रय से मानव समाधान के प्रमाण मिले हैं? तो ये प्रमाण मिले हैं लेखिया शिलाश्रय प्रथम से, लेखहिया शिलाश्रय प्रथम से। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, जैन मत में संथारा क्या, संथरा से तात्पर्य है? जैन मत में संथारा से तात्पर्य, इसका क्या तात्पर्य संथरा? तो इसका आंसर होगा ये उपवास द्वारा प्राण त्यागने का एक अनुष्ठान है ये संथारा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, दक्कन में हर्ष के सामरिक विस्तार को किसने रोका था? ये रोका था पुलकेशिन द्वितीय ने। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस है, घोषाल की महावीर स्वामी से सर्वप्रथम मुलाकात हुई थी। घोषाल की महावीर स्वामी से सर्वप्रथम मुलाकात हुई थी, कहाँ पर हुई थी? नालंदा में हुई थी। क्वेश्चन नंबर उनचास है, प्रतीत्य समुत्पाद का सिद्धांत संबंधित है, ये बौद्ध धर्म से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर पचास है, गुरु ग्रंथ साहिब अपनी मौजूदा शक्ल में किसके द्वारा तैयार किया गया था? ये तैयार किया गया था गुरु ग्रंथ साहिब गुरु अर्जुन देव द्वारा। किसके द्वारा? गुरु अर्जुन देव द्वारा। क्वेश्चन नंबर इक्यावन है, गुप्त काल के किस अभिलेख में भूमि बिक्री संबंधी विवरण दिया गया है? तो अभिलेख है दामोदरपुर ताम्रपत्र में। क्वेश्चन नंबर बावन देखिए, गुप्त राजवंश में महाराजाधिराज की उपाधि धारण करने वाला प्रथम शासक कौन था? प्रथम पूछ रहा है यहाँ पर, तो वो था चंद्रगुप्त प्रथम। क्वेश्चन नंबर तिरपन है, किस अभिलेख में पुष्यमित्र द्वारा दो अश्वमेध यज्ञ के संपादन का उल्लेख मिलता है? तो वह है धनदेव का अयोध्या अभिलेख। धनदेव का अयोध्या अभिलेख, जिसमें पुष्यमित्र द्वारा दो अश्वमेध यज्ञ के संपादन का उल्लेख किया गया है, धनदेव का अयोध्या अभिलेख। क्वेश्चन नंबर चौवन है, हाथी गुम्फा अभिलेख के सातकर्णी का समीकरण किया जाता है। तो ये समीकरण किया जाता है, इसमें आंसर होगा ये सातकर्णी प्रथम।
क्वेश्चन नंबर पचपन है, गुलामगिरी नामक पुस्तक का लेखक कौन है? तो गुलामगिरी पुस्तक के लेखक का कौन है? तो इसमें आंसर होगा A, Jyotiba Phule. Question number पचपन है, किस संधि द्वारा इंग्लिश ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल बिहार दीवानी प्रदान प्राप्त हुए थे? तो ये प्राप्त हुए थे, इसमें आंसर होगा सी, इलाहाबाद की संधि। क्वेश्चन नंबर संतावन है, निम्न में से कौन अंतरिम सरकार 1946 में रेल मंत्री था? इसमें था आसफ अली रेल मंत्री। क्वेश्चन नंबर अंठावन है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के द्वारा नियंत्रण मंडल की व्यवस्था की गई थी? तो ये व्यवस्था की गई थी पिट्स का भारत अधिनियम सत्रह सौ चौरासी में। क्वेश्चन नंबर उनसठ है, सांप्रदायिक पंचाट का जनक कौन था? इसका जनक था रैमसे मैकडोनाल्ड। क्वेश्चन नंबर साठ देखिए, किसने किसको भारतीय राष्ट्रवाद का आध्यात्मिक जनक कहा? ये कहा था किसने किसको? सुभाष चंद्र बोस ने स्वामी विवेकानंद को। क्वेश्चन नंबर इकसठ देखिए, निम्नलिखित में से किसने वैदिक ग्रंथों का बांग्ला या बंगाली भाषा में अनुवाद प्रकाशित किया था? तो ये किया था राजा राम मोहन राय ने। क्वेश्चन नंबर बासठ है, व्यक्तिगत सत्याग्रह के लिए विनोबा भावे को प्रथम सत्याग्रही चुना गया था, दूसरा सत्याग्रही कौन था? तो दूसरे थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। क्वेश्चन नंबर तिरसठ देखिए, अखिल भारतीय मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की थी? इसकी स्थापना की थी नवाब सलीमुल्लाह खां, नवाब सलीमुल्लाह खां। क्वेश्चन नंबर चौंसठ है, धन के निष्कासन सिद्धांत को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने कब स्वीकार किया था? तो धन के निष्कासन सिद्धांत को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने कब स्वीकार किया था? तो ये स्वीकार किया था अठारह सौ छियानवे ईस्वी में। कब? अठारह सौ छियानवे ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है, भारत की शिक्षा नीति में फिल्ट्रेशन सिद्धांत के प्रतिपादक थे। तो फिल्ट्रेशन सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? तो इसके प्रतिपादक थे मैकाले। इसमें आंसर हो जाएगा बी, मैकाले। क्वेश्चन नंबर छाछठ है, प्राचीन स्मारक संरक्षण अधिनियम किस गवर्नर जनरल के कार्यकाल में पारित हुआ था? तो ये पारित हुआ था लॉर्ड कर्जन के समय में, लॉर्ड कर्जन के समय में। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, मद्रास के 1927 के कांग्रेस अधिवेशन का जहां भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने साइमन कमीशन के बहिष्कार का प्रस्ताव स्वीकार किया था, तत्कालीन अध्यक्ष था। तो तत्कालीन अध्यक्ष कौन था? तो ये थे doctor M A Ansari. Question number अड़सठ है, उत्तर प्रदेश जमींदारी विनाश एवं भूमि सुधार अधिनियम निम्न में से किस तिथि से लागू किया गया? तो ये तिथि था एक जुलाई उन्नीस सौ बावन से।
क्वेश्चन नंबर उनहत्तर है, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सही सुमेलित है इसमें? इसमें आंसर होगा A, Neville Maxwell India China war, ये सही सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर सत्तर देखिए, भारत में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र था, भारत में प्रकाशित प्रथम समाचार पत्र था, तो ये था द बंगाल गजट। क्या नाम था? The Bengal gazette. Question number इकहत्तर है, रविन्द्रनाथ टैगोर के सुझाव पर बंगाल के विभाजन का दिन अक्टूबर यानी 16 अक्टूबर 1905 को मनाया गया था। तो ये मनाया गया था काला दिवस के रूप में। क्वेश्चन नंबर बहत्तर है, निम्नलिखित में से किसने कहा था भारत को पुनः एक होना होगा तथा अपनी शक्ति से पूर्ण विश्व को विजित करना होगा? किसने कहा था? तो ये कहा था स्वामी विवेकानंद ने, स्वामी विवेकानंद ने। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर देखिए, निम्नलिखित में से कौन एक कथन सुभाष चंद्र बोस द्वारा लिखित पुस्तक इंडियन स्ट्रगल उन्नीस सौ बीस बयालीस के विषय में सत्य नहीं है? इसमें डी वाला आंसर सत्य नहीं है, इसको देख लीजिएगा। इसमें विस्तृत रूप से कृषक आंदोलन का विवरण दिया गया है, इसमें आंदोलन नहीं, विवरण नहीं दिया गया है। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर देखिए, निम्नलिखित में से किसने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का दीक्षांत समारोह कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली फॉर इंडिया विषय पर दिया था तथा साथ ही संविधान सभा द्वारा भविष्य में भारत के संविधान के निर्माण का जबरदस्त जोरदार विरोध किया था? तो ये था सर मारिस गीवर। इसमें आंसर होगा ये sir Maurice Gee. Question number पचहत्तर देखिए, निर्गुट आंदोलन के प्रथम शिखर सम्मेलन के विषय में कौन सा कथन सही नहीं है? तो इसमें ए वाला सही नहीं है, यह सम्मेलन काहिरा कैरो में हुआ था, ये गलत है। क्वेश्चन नंबर छिहत्तर देखिए, भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन के संबंध में निम्नलिखित घटनाओं को उनको क्रम में लगाने के लिए घटनाओं के नीचे दिए गए कूट को जो है उपयोग करना है। इसमें कौन सा क्रम सही होगा? इसमें आपका क्रम से सही है ये आंसर इसमें ए होगा, यानी दिल्ली के सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली हॉल में बम फेंकने की घटना, उसके बाद जतीन्द्र दास की शहादत, फिर भगत सिंह की शहादत, फिर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का कराची अधिवेशन हुआ था। एक दो तीन चार क्रम से इसमें। अब आइए क्वेश्चन नंबर सतहत्तर, निम्नलिखित में से किसने महात्मा गांधी के असहयोग के प्रस्ताव का समर्थन भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के 1920 के कलकत्ता अधिवेशन के विशेष अधिवेशन में किया था? किसने किया था? मोतीलाल नेहरू ने। क्वेश्चन नंबर अठहत्तर है, झांसी की ब्रिटिश साम्राज्य के विलय के समय निम्नलिखित में से कौन झांसी का ब्रिटिश एजेंट था? तो ब्रिटिश एजेंट पूछ रहा तो था major Ellis, major Ellis. Question number उन्यासी है, निम्नलिखित में से किसने मौलिक अधिकारों के प्रस्ताव का प्रारूप तैयार किया जो 1931 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस से कराची अधिवेशन में पारित हुआ था? तो ये थे जवाहरलाल नेहरू।
क्वेश्चन नंबर अस्सी है, निम्नलिखित में से किसके बचाव पक्ष के वकीलों का नेतृत्व प्रसिद्ध आजाद हिंद फौज के मुकदमे में दिल्ली के लाल किले में किया गया था? दिल्ली के लाल किले में किया था तो वे थे भूला भाई जे देसाई। डी आंसर होगा इसमें। क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, निम्नलिखित में से किसने 1942 के भारत छोड़ो प्रस्ताव का समर्थन किया था? तो ये किए थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के निम्नलिखित अधिवेशनों में से किस अधिवेशन में मोहनदास करमचंद गांधी ने सर्वप्रथम भाग लिया था? सबसे पहले भाग लिए थे कलकत्ता अधिवेशन 1901 में। क्वेश्चन नंबर तिरासी है, एओ ह्यूम का जीवनीकार है। एओ ह्यूम का जीवनीकार हैं, किसके जीवनीकार हैं? William Wedderburn. Question number चौरासी है, किस पहले भारतीय ने एक भारतीय भाषा में अठारह सत्तावन के विद्रोह के कारणों के बारे में पुस्तक लिखी? तो वे थे भारतीय भाषा पूछ रहा है इसमें, भारतीय भाषा में विद्रोह के कारणों के बारे में पुस्तक लिखी थी, कौन थे? तो वे थे सैयद अहमद खां, सैयद अहमद खां। क्वेश्चन नंबर पचासी है, तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो उस समय था लॉर्ड कॉर्नवालिस। क्वेश्चन नंबर छियासी है, अठारह सौ सत्तावन की भारतीय क्रांति से संबंधित निम्नलिखित घटनाओं को नीचे दिए गए कोड की सहायता से कालक्रम में बैठाना है इसको। तो इसमें भी क्रम से है, पहले बैरकपुर में मंगल पांडे कांड, फिर मेरठ में सैनिक कांड, फिर झांसी विप्लव, फिर कानपुर। एक दो तीन चार क्रम से, तो इसमें आंसर हो जाएगा ए, छियासी का ए सही होगा। अब ये सतासी का भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना से पूर्व निम्नलिखित संघों का निर्माण पर विचार हुआ था। इसमें सही कालक्रम में पहले कौन हुआ था? तो पहले हुआ था मद्रास नेटिव एसोसिएशन उन्नीस सौ बावन में। इसके बाद हुआ था पूना सार्वजनिक सभा उन्नीस सौ सड़सठ और इंडिया लीग इसके बाद हुआ था छिहत्तर में, और सबसे लास्ट में हुआ था द इंडियन एसोसिएशन। तो इसका आंसर भी ए होगा, दो तीन चार एक इसका क्रम है। क्वेश्चन नंबर अट्ठासी देखिए, निम्नलिखित यूरोपीय व्यापारिक कंपनियों में से किस एक ने भारत में नीले जल की नीति को अपनाया था? नीले जल की नीति, तो वे थे पुर्तगाली कंपनी। क्वेश्चन नंबर नवासी है, वांडीवास का युद्ध 1760 लड़ा गया था किनके बीच? तो ब्रिटिश एवं फ्रांसीसी कंपनियों के बीच लड़ा गया था। क्वेश्चन नंबर नब्बे है, निम्नलिखित में से किसने डब्ल्यू सी बनर्जी का नाम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन बम्बई अठारह सौ पचासी के अध्यक्ष के पद के लिए प्रस्तावित किया था? किसने प्रस्तावित किया था? तो ये थे एओ ह्यूम। इसमें आंसर हो जाएगा ए, एओ ह्यूम।
क्वेश्चन नंबर इक्यानवे है, आत्मीय सभा की स्थापना निम्नलिखित में से किसने की? आत्मीय सभा की स्थापना निम्नलिखित में से किसने की? तो ये की थी राजा राम मोहन राय ने। किसने की थी? राजा राम मोहन राय ने। क्वेश्चन नंबर बानवे है, निम्नलिखित कथनों में से कौन एक कथन अस्थायी भूमि बंदोबस्त की विशेषताओं में से नहीं है? तो इसमें पूछ रहा है नहीं है, इसका आंसर देखिए डी होगा। इसमें भूराजस्व के रूप में एकत्रित की जाने वाली कुल राशि चार करोड़ निर्धारित थी, ये सही नहीं है इसमें। क्वेश्चन नंबर तिरानवे देखिए, 1831 एडी में बालाकोट का युद्ध निम्न सेनाओं के मध्य लड़ा गया। एडी मतलब ईस्वी है ये, तो निम्न सेनाओं के मध्य लड़ा गया। कौन कौन सेना थी 1831 के बालाकोट का युद्ध में? इसमें सेना थी राजा रंजीत सिंह और सैयद अहमद रायबरेली की। क्वेश्चन नंबर चौरानवे रहे, सुगंधा देवी जिसने आसीन लक्ष्मी के आकृति युक्त सिक्के चलाए थे, कहाँ की रानी थी? तो ये थी कहाँ की? कश्मीर की रानी थी। आंसर होगा इसमें बी, कश्मीर की। क्वेश्चन नंबर पंचानवे रहे, कथन और कारण से। कथन दिया है मिताक्षरा के अनुसार पिता अपने जीवन काल में अपने पुत्रों के मध्य अपनी संपत्ति का बंटवारा कर सकता था। ये तो सही है जीवन काल में मिताक्षरा के अनुसार। कारण दिया है मिताक्षरा ने पैतृक संपत्ति में पुत्र का जन्माना स्वामित्व स्वीकार नहीं किया, ये गलत है। इसमें केवल एक सही है तो इसका आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छियानवे है, 1938 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा स्थापित राष्ट्रीय योजना समिति यानी नेशनल प्लानिंग कमेटी का अध्यक्ष कौन था? तो इसका अध्यक्ष कौन था? जवाहरलाल नेहरू। इसमें आंसर होगा ए, जवाहरलाल नेहरू। क्वेश्चन नंबर संतानवे है, उत्तर भारत पर तुर्कों के आक्रमण के समय गुर्जर प्रतिहार वंश किस क्षेत्र में आधिपत्य रखते थे? किस क्षेत्र में आधिपत्य रखते थे? तो ये आधिपत्य रखते थे गुजरात में। इसका आंसर होगा सी, गुजरात। क्वेश्चन नंबर अंठानवे है, निम्नलिखित में से किसने कामरूप में वैष्णव धर्म का परिवर्तन किया था? कामरूप में वैष्णव धर्म का परिवर्तन किया था कौन थे? शंकर देव। इसमें आंसर हो जाएगा डी, शंकर देव। क्वेश्चन नंबर निन्यानवे देखिए, राष्ट्रकूट राजा दंतिदुर्ग ने हिरण्यगर्भ महादान समारोह अनुष्ठान कहाँ मनाया था? इसका आंसर हो जाएगा सी, उज्जैन में। कहाँ मनाया था? उज्जैन।
क्वेश्चन नंबर सौ है सुमेलित करने वाला। चलिए इसको सुमेलित कर लेते हैं। एक तरफ लेखक का नाम दिया है, एक तरफ आश्रयदाता, यानी किस लेखक को कौन आश्रय दिया था अपने राज दरबार में। हेमाद्री, तो हेमाद्री का आश्रय दिया था यादव महादेव ने। धनपाल को आश्रय कौन दिया था? परमार भोज ने। श्रीहर्ष को आश्रय किसने दिया था? तो गढ़वाल जयचंद्र ने। राजशेखर को कितने किसने आश्रय दिया था? तो प्रतिहार महेंद्र पाल। इस प्रकार ये सुमेलित है। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के यहाँ अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।